भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह के छठ के गाने आने वाले हैं। आप ये कहेंगे कि छठ आने में तो टाइम है, अभी तो नवरात्र के गाने आने चाहिए। और हमने अपने पिछले वीडियोस में ये आपको जानकारी ही दी थी कि हो सकता है कि पवन सिंह के ज़्यादा नहीं एक आध गाने तो ज़रूर आएंगे देवी गीत के। आप सभी ने उस वीडियो पे रिस्पॉन्स भी अच्छा दिया था, लेकिन लेकिन हम छठ का क्यों कह रहे हैं? हम छठ का इसलिए कह रहे हैं कि इस साल जो छठ गीत है वो भी बड़ी ही कम मात्रा में आने, यानी कि आप ये कह सकते हैं इक्का दुक्का सॉन्ग ही पवन सिंह के छठ के आने वाले हैं। और तो और देवी गीत की ही बात करें तो उसके लिए भी पवन सिंह ने अब ये ठान लिया है कि उनके देवी गीत यानी नवरात्र के जो गीत हैं वो भी इक्का दुक्का ही आएंगे। वो आपको ये भी हम बता दें कि शायद वो जो गाने आए वो नवरात्र के बीच में ही आएंगे, इस बीच उनके गाने नहीं आने वाले हैं। और वो भी जो गाना आएगा हो सकता है एक गाना ही हो, उससे ऊपर ना हो, क्योंकि एकदम कम, एकदम कम क्वांटिटी में गाना लेकर आ रहे हैं पवन सिंह, और वो भी क्वालिटी वाइज। अब पवन सिंह ने अपने गानों में अपने ओवरऑल हर एक चीज़ में काफ़ी बारीकी से काम कर रहे हैं ताकि जनता को वही परोसा जाए जो जनता पसंद करे। अपने करंट वाले गाने जो कि हिंदी सॉन्ग था उससे सबक लेते हुए पवन सिंह अपने सारे हिंदी गानों पर दोबारा काम कर रहे हैं। जी हाँ, सलीम सुलेमान के साथ जो उनका गाना आने वाला है उसमें भी वो बहुत ही बारीकी से काम कर रहे हैं और ये गाना जल्द आ जाएगा। कहा जा रहा है पवन सिंह के और भी बड़े प्रोजेक्ट्स हैं जिसके बारे में खुलासा नहीं करना चाहते पवन सिंह, वो आएगा तभी दर्शक जान लेंगे। साथ ही साथ देवी गीत के लिए इस बार पवन के फैंस को निराश ही होना पड़ेगा। छठ के लिए भी पवन के फैंस सिर्फ उनके एक या दो गाने ही सुन सकते हैं और वो भी अभी तक क्लियर नहीं किया गया है। जी हाँ, आपको बता दें कि हो सकता है कि पिछले साल की तरह, क्योंकि पिछले साल भी पवन सिंह का छठ का कोई सॉन्ग नहीं आया था, लेकिन फिर भी लोगों को इंतज़ार था इस बार छठ का इक्का या दुक्का सॉन्ग आ जाए। लेकिन देवी गीत के लिए अभी काफ़ी कंफ्यूजन बना हुआ है। एक फ़ोटो रिलीज़ तो की गई थी मीडिया में, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि मुश्किल हो सकता है कि पवन सिंह का एक भी सॉन्ग आए, लेकिन हो सकता है कि पवन का मूड बने और एक सॉन्ग आ भी जाए। तो जितने भी पवन के फैंस हैं वो दुर्गा पूजा पंडाल में पवन के पुराने गानों से ही संतोष करना पड़ेगा। क्या कहना चाहेंगे आप? हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।